पुराने समय की बात है, दुनिया में सावन का महीना आ गया। यह महीना भगवान shiv के लिए विशेष महत्व रखता है। सावन के महीने में भोलेनाथ के भक्त रोजा रखते हैं और उन्हें श्रद्धा भाव से पूजते हैं। एक छोटे से गांव में राजा की पुत्री थी जिसका नाम प्रियंका था। प्रियंका भगवान shiv की बड़ी भक्त थी और वह सावन के महीने में उनकी पूजा अर्चना करती थी। वह रोज सुबह सुबह भक्ति भाव से मंदिर जाकर शिवलिंग की अभिषेक करती थी। एक दिन जब प्रियंका मंदिर में अभिषेक कर रही थी, तभी एक बड़ा भोला भंडारा शुरू हो गया। जब प्रियंका ने यह देखा तो उसने देखा कि गरीब लोग बड़े धैर्य से उस भंडारे की ओर जा रहे थे। प्रियंका ने अपने मन में सोचा, shiv भगवान ने हमें इतना प्यार और सम्मान दिया है, क्या मैं अपनी संपत्ति से इन गरीब लोगों की सहायता कर सकती हूँ? इस विचार के साथ प्रियंका ने तुरंत भंडारे की ओर धावा बोला। प्रियंका ने अपनी संपत्ति के एक बड़े हिस्से को लेकर उसे गरीबों के बीच बांट दिया। गरीब लोग बहुत खुश हुए और उन्होंने प्रियंका को धन्यवाद दिया। वहीं दूसरी ओर भगवान shiv ने सपने में देखा कि प्रियंका ने अपनी संपत्ति की सहायता से गरीबों की मदद की। भगवान shiv बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने अपने भक्त को वरदान देने का फैसला किया। अगले दिन प्रियंका को एक अद्भुत अनुभव हुआ। उन्हें महादेव मंदिर में अभिषेक करते समय एक मंदिर का दरवाजा खुद ही खुल गया और वहां से एक गोला बारूद निकलकर उनके आसपास घूमने लगा। प्रियंका चकित हो गई। फिर वहीं आवाज आई, हे प्रियंका, मैं हूं तेरा महादेव, तेरे अद्भुत सेवा का बदला चुकाने आया हूं। मैं तुझे एक वरदान देता हूं, तू हमेशा धन, संपत्ति और सुखी जीवन से भरपूर रहेगी। प्रियंका ने भगवान shiv का आभार व्यक्त किया और रोज सुबह सुबह सावन के महीने में प्रियंका भक्ति भाव से मंदिर जाकर शिवलिंग की पूजा करना शुरू की। उसने देखा कि शिवलिंग पर धूप, फूल और बेलपत्र रखा हुआ था। उसने अपने जन्मदिन पर प्राप्त किए गए पैसों से एक खूबसूरत फूलदान खरीदा और उसे शिवलिंग के पास रखा। धीरे धीरे वक्त बीतता गया और प्रियंका की पूजा करते हुए बहुत दिन बीत चुके थे। एक दिन वह अपनी रोज की तरह मंदिर गई, लेकिन उसे दुखी होकर देखा कि उसके फूलदान में केवल कुछ कंगियां बची हुई थीं और फूल गए थे। प्रियंका ने अपने मन में सोचा, क्या मैंने किसी गलती से अपने भगवान की सेवा में कोई दोष किया है? वह दिन भर परेशान रही और रात को जब वह सो रही थी, भगवान shiv उसे स्वप्न में आए और उसे बताया, अरे प्रियंका, तुमने एक अच्छी कोशिश की है, तुम्हारी सेवा को मैंने स्वीकार किया है, लेकिन तुम्हें यह भी समझना चाहिए कि तेरे फूलदान में सिर्फ फूल नहीं रहते हैं, वे फूल मेरे भक्तों के हृदय में खिलते हैं। तुम्हारी सेवा और भक्ति का मूल्य अनमोल है और मैं तुम्हें धन, संपत्ति और सुख देता हूं, इसलिए तुम्हें कभी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। प्रियंका ने उठते ही खुशी के साथ देखा कि उसके फूलदान में फिर से सभी फूल खिल गए थे।
वह आभार व्यक्त करने के लिए शिवलिंग के सामने जाकर नमस्कार किया और भगवान shiv का धन्यवाद किया। इस घटना से प्रियंका ने समझा कि shiv की भक्ति में सच्ची ईमानदारी, निस्वार्थता और निष्ठा होनी चाहिए। यह उसको संपत्ति और सुख के साथ साथ भगवान की कृपा भी देती है। इस प्रकार प्रियंका ने सावन के महीने में भगवान shiv की भक्ति में अपने जीवन के महत्वपूर्ण सबक सीख लिए।